हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों। बॉलीवुड, टॉलीवुड, कॉलीवुड यानी कि Hindi film industry, Telugu film industry, Tamil film industry, तीनों ही इंडस्ट्री आजकल बॉक्स ऑफिस में कमाल कर रही है। बॉलीवुड में शाहरुख खान की मूवीज़, रणबीर कपूर की मूवीज़ हो या फिर तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में ALLU ARJUN की मूवीज़ हो, जूनियर एनटीआर की मूवीज़ हो या फिर तमिल फिल्म इंडस्ट्री में सुपरस्टार रजनीकांत की मूवी हो, Vijay की मूवी हो, तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इस समय या फिर ये आप कह सकते हैं 2023 और 2024 में काफ़ी बड़ी बड़ी हिट हमें देखने को मिल रही है। लेकिन अब वहाँ क्लैश होने वाला है, बड़ा क्लैश एक होने वाला है तीन बड़े एक्टर्स के बीच में। एक है तमिल फिल्म इंडस्ट्री के स्टार Vijay, थालापति Vijay, दूसरे हैं तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के स्टार ALLU ARJUN और तीसरे हैं हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के स्टार यानी कि AJAY DEVGAN। इन तीनों की ही मूवीज़ सेम डेट पे आने की चांसेस लग रहे हैं। जी हाँ, जहाँ तक अगर हम बात करें तो तीनों ही काफ़ी बड़े-बड़े अपनी अपनी इंडस्ट्री में बड़े स्टार हैं, बड़े नाम हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों में हम सभी को पता है कि जिस तरीके से मार्केट इवॉल्व हुई है, तो यहाँ पे अब ऐसा लग रहा है कि साउथ की जो मूवीज़ हैं यानी कि तमिल और तेलुगु की जो मूवीज़ हैं, और हम नॉर्थ की अगर बात कर ले, चाहे वो आ, मराठी मूवीज़ हो, आ, सेंटर की बात करें मराठी मूवी हो या फिर गुजराती मूवी हो, खासकर पंजाबी मूवीज़ हो, ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं मार्केट सबकी ही बढ़ती जा रही है। पंजाबी मूवीज़ भी आजकल वर्ल्ड वाइड में सौ सौ करोड़ का कलेक्शन कर रही है। आ, तो ऐसा लग रहा है कि जो तमिल और तेलुगु की मूवीज़ होती हैं वो अच्छा कलेक्शन आजकल हिंदी मार्केट में कर रही है, थिएटर्स में ही। पहले ऐसा होता था कि जब रिलीज़ होती थी टीवी पे, सॉरी टेलीकास्ट की जाती तो बहुत लोग उन मूवीज़ को देखते थे, लेकिन अब थिएटर्स में जा कर के डायरेक्ट लोग मूवीज़ को देख रहे हैं। वैसे ही जो पंजाबी मूवीज़ हैं, पहले वो ज़्यादातर पंजाब की स्टेट में ही चलती थी, लेकिन अब साथ साथ में पंजाब, हरियाणा, यूपी के कुछ पार्ट और हिमाचल, उत्तराखंड, काफ़ी स्टेट्स में कहीं ना कहीं अब पंजाबी मूवीज़ भी देखी जा रही है। और वहीं बॉलीवुड मूवीज़ भी अब लोग जो है डायरेक्ट तमिल और तेलुगु लैंग्वेज में भी थिएटर्स में रिलीज़ कर रहे हैं। लेकिन जिन तीन मूवीज़ की मैं बात कर रहा हूँ वो मैं आपको बता दूँ। पहले अगर हम बात करें तो Pushpa movie, Pushpa two the rule, ALLU ARJUN की ये जो मूवी है इसमें सुकुमार इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं और इस मूवी की जो रिलीज़ डेट है वो लगभग अगस्त फिफ्टींथ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। वहीं अगर हम बात करें तो GOAT, greatest of all time, इसकी फुल फॉर्म होती है। लेकिन GOAT मूवी थालापति Vijay की मूवी है, वेंकटेश प्रभु इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं और इस मूवी की भी जो रिलीज़ डेट है वो लगभग लगभग अगस्त 15 2024 में ही बताई जा रही है। और वहीं सिंघम अगेन जो कि एक बहुत बहुत बड़ी मूवी होने वाली है, क्योंकि एक फ्रेंचाइजी जो ये है ये वैसे ही बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी है। तो सिंघम सिंघम अगेन अगर हम बात करें तो AJAY DEVGAN इसमें हमें देखने को मिलेंगे और बड़ी स्टार कास्ट इसमें रहेगी। लेकिन रोहित शेट्टी जो कि काफ़ी पॉपुलर और काफ़ी बड़े डायरेक्टर हैं, तो उनकी मूवी भी कहीं ना कहीं अगस्त 15 2024 में ही रिलीज़ होने की चांसेस है। तो तीनों मूवीज़, तीन बड़े स्टार्स की मूवीज़ एक साथ रिलीज़ हो तो आप समझ सकते हैं कि बॉक्स ऑफिस में कहीं ना कहीं ऑडियंस तो बटेगी बटेगी, लेकिन कलेक्शन भी बटेगा। खासकर Pushpa 2 the rule जो मूवी है, क्योंकि उसका क्रेज़ हिंदी में भी होगा, तो कहीं ना कहीं टफ कंपटीशन हिंदी मार्केट में सिंघम अगेन और पुष्पा 2 के बीच देखने को मिल सकता है। वेल, आप इन तीनों में से कौन सी मूवी को प्रेफर करना पसंद करोगे, पहले देखना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। और आपको क्या लगता है कि ये तीनों मूवीज़ सेम डे पर रिलीज़ होनी चाहिए या फिर नहीं? जो भी कहना कमेंट बॉक्स में लिखें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।